Hello friends. Welcome to Talent Craftz.
Hello friends, आज मैं आपको Proteus simulation का Fourth tutorial बताऊंगा। इस ट्यूटोरियल में मैं रिले का कनेक्शन का सिमुलेशन करूंगा। फ्रेंड्स, अगर आपको प्रोटियस इंस्टॉलेशन या Proteus simulation कैसे किया जाता है उसमें कोई डाउट हो तो आप मेरे चैनल टैलेंट क्राफ्ट के प्लेलिस्ट में जाकर Proteus simulation का ट्यूटोरियल देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
आपको मैंने पहले बताया था कि जब भी आपको ऐसा पॉपअप ओपन हो तो आपको वहाँ पे नो पे क्लिक करना है, then okay. अब मुझे यहाँ पे रिले को सर्च करना है, तो पहले मैं अपना विंडो सेट कर देता हूँ। रिले को सर्च करने के लिए मैं जाऊँगा कंपोनेंट मोड पे। कंपोनेंट मोड पे जाने के बाद मैं लाइब्रेरी से रिले को सर्च करूँगा। सो फ्रेंड्स, हमारे पास इतने सारे रिलेस के ऑप्शन हैं, बट उसमें से हमें एनिमेटेड रिले लेनी है। सो एनिमेटेड रिले हमारे पास दो हैं। ये ये रिले है हमारी एस पी एस टी में सिंगल पोल सिंगल थ्रो। ये रिले है D P D T means dual pole and dual throw. तो हम दोनों को ऐड कर लेते हैं अपने इस डिवाइस के अंदर। सो, इस पर हम दो बार क्लिक करेंगे, ऐड हो जाएगी। इसको भी दो बार क्लिक करेंगे, ऐड हो जाएगी। उसके बाद हमें चाहिए एक बटन, बटन भी हमें एक्टिव लेना है, इसको भी ऐड कर लेते हैं। उसके बाद चाहिए हमें एक ट्रांजिस्टर। सो ट्रांजिस्टर के लिए हम चूज़ करते हैं B C five four seven. ये एन पी ट्रांजिस्टर है जो कि बहुत ही फेमस है, this one, इसको हम ऐड कर लेते हैं। उसके बाद हमें चाहिए वन डायोड। सो डायोड का नंबर है one N four double zero seven, this one. So friend, इतने कंपोनेंट्स हमने ऐड कर लिए। अब चलिए अब हम अपना कंपोनेंट को प्लेस कर लेते हैं इस ब्लू विंडो में। सबसे पहले हम लेंगे रिले को, S P S T single pole single throw. So friends, ये टर्मिनल हमारा कहलाता है कॉमन, ये है एन सी because ये पहले से ही नॉर्मल क्लोज है, और ये है N O means normal open. So again common, N C means normal close, this one N O means normal open, and this is coil terminal. Okay, अब मुझे इस कॉइल के वन टर्मिनल पे ट्वेल्व वोल्ट की सप्लाई देनी है। सो फ्रेंड्स, ट्वेल्व वोल्ट की सप्लाई के लिए हम जाएंगे इस टर्मिनल मोड पे। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ये है हमारा पावर, पावर पे one click and then power का बटन हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे और इस पर हमें ट्वेल्व वोल्ट सप्लाई देनी है। तो हम तो हमें क्या करना है, इस पर जस्ट राइट क्लिक करें, एडिट प्रॉपर्टी, और यहाँ पे आप टाइप कर दें प्लस ट्वेल्व। सो ये ट्वेल्व वोल्ट से इंडिकेट हो गया। उसके बाद हमें वापस कंपोनेंट मोड में जाना है और फिर हमें चूज करना है अपना ट्रांजिस्टर, और ये है कलेक्टर, ये है बेस और ये है एमीटर। सो एमीटर को हमें ग्राउंड कर देना है और यहाँ पे हमें लगाना है वन यहाँ पे हमें लगाना है वन रजिस्टर, बट रजिस्टर हमने सेलेक्ट नहीं किया तो हम दोबारा से रजिस्टर ले लेते हैं, this one, then one button. इसको आपको प्लेस करना तो आप ड्रैग कर सकते हो। फिर अगेन पावर, और इस पावर को हम फाइव वोल्ट देंगे, plus five volt. So friends, ये हमारा नॉर्मल सा वन सिमुलेशन स्टार्ट हो गया। बट वन इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जब हम कोई सॉलिड स्टेट रिले यूज़ करते हैं तो उसके कॉइल्स के टर्मिनल के अक्रॉस हमें वन डायोड यूज़ करना होता है, और वो डायोड रिवर्स बायस में यूज़ करते हैं और उसको हम बोलते हैं फ्री व्हीलिंग डायोड। सो जहाँ पे प्लस सो जहाँ पे प्लस टर्मिनल आएगा वहाँ पे डायोड का माइनस कनेक्ट होगा, और जहाँ पे डायोड का प्लस है वहाँ वो ग्राउंड के टर्मिनल से कनेक्ट रहेंगे। अब मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ। सो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो कि ये जो कॉमन का टर्मिनल है वो हाईलाइट हो गई है। अब जैसे ही मैं इस बटन को प्रेस करूँगा, ये जो कॉमन का टर्मिनल पहले एन सी पे था, बटन प्रेस करने के बाद कॉमन का टर्मिनल एन ओ पे चला जाएगा। देखिए, अब मैं इसको स्टॉप करूँगा और यहाँ पे मैं कोई एक ए सी लोड लगाऊंगा। तो ए सी लोड लगाने के लिए पहले मैं क्या करूँगा, अल्टरनेटर सर्च करूँगा, this one, और फिर एक बल्ब एक्टिव बल्ब को मैं यहाँ पे फिट करूँगा और अल्टरनेटर को यहाँ पे। सिंपल इस ए सी सोर्स का एक कनेक्शन बल्ब के साथ कर देना है और दूसरा कनेक्शन हमें इस रिले के एन ओ के साथ करना है, और फिर कॉमन का टर्मिनल ए सी के साथ। और ये जो हमारा है ये ट्वेल्व वोल्ट का है, तो इसको हमें कर देना है टू थर्टी वोल्ट। ये बल्ब हमारा ट्वेल्व वोल्ट का है। अगर आपको इस बल्ब की रेटिंग चेंज करनी है तो सिंपल आप इस बल्ब के ऊपर माउस को ले जाइए और राइट क्लिक कीजिए, then edit property, then two thirty V. अब मैं यहाँ से इसको प्ले करूँगा। प्ले करने के बाद देखिए हमारा एसी सोर्स स्टार्ट हो गया है। एसी की साइकिल ये पॉजिटिव टू नेगेटिव स्टार्ट हो गई है। अब मैं ये बटन प्रेस करूँगा। बटन प्रेस करने पे देखना कि ये जो कॉमन का टर्मिनल है ये एन सी छोड़कर एन ओ पे आ जाएगा। जब एन ओ पे आएगा तो ये सर्किट क्लोज हो जाएगी और ये क्लोज लूप में करंट यहाँ पे फ्लो होगा, और जब क्लोज लूप में करंट फ्लो होगा तो ये लाइट ऑन होगी। बट यहाँ पे हमारी कोई लाइट ऑन नहीं हो रही because हमने बल्ब को टू थर्टी वोल्ट दे दिया, बट इस सोर्स को हमने चेंज नहीं किया। तो सो सोर्स में भी हमें टू थर्टी वोल्ट देना है because यहाँ पे सिर्फ सिक्स वोल्ट है बाय डिफॉल्ट। अब मैं इसको दोबारा से प्ले करता हूँ। देखिए बल्ब हमारी ऑन ऑफ ऑन ऑफ हो रही है क्योंकि हमारी एसी साइकिल है तो ये ट्वेंटी मिली सेकेंड में वन साइकिल क्रिएट करती है। Means every ten milli second में positive and other ten second other ten milli second में नेगेटिव साइकिल क्रिएट करेगी।
देखा कि मैंने रिले को कैसे फाइव वोल्ट से ऑपरेट करवाया। मीन्स ये रिले फाइव वोल्ट के सिग्नल से टू थर्टी वोल्ट के लोड को कंट्रोल करती है। अब ये वर्क कैसे करता है, तो सिंपल सा इसका प्रिंसिपल है कि जब फाइव वोल्ट का सप्लाई इस ट्रांजिस्टर को जाएगा तो ट्रांजिस्टर ऑन होगी। जब ट्रांजिस्टर ऑन होगी तो ट्रांजिस्टर इस रिले को ऑन करेगी। जब रिले ऑन होगा तो ये रिले इस टू थर्टी वोल्ट ए सी को ऑन कर देगा। इन शॉर्ट यहाँ से ट्वेल्व वोल्ट इस रिले के बाद यहाँ पे आके मीन्स कलेक्टर पे स्टॉप रहती है। जैसे ही मैं यहाँ से कोई सिग्नल पास करता हूँ तो ये ट्रांजिस्टर ऑन हो जाती है। मीन्स ट्रांजिस्टर ऑन मीन्स ये ट्वेल्व वोल्ट यहाँ से ग्राउंड मिल जाएगा। सो यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट और यहाँ पे ग्राउंड, इसके कारण ये कॉइल एनर्जाइज हो जाएगी। और जब ये कॉइल एनर्जाइज हो जाएगी तो ये कॉमन टर्मिनल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी। जब कॉमन टर्मिनल इस कॉइल की तरफ अट्रैक्ट होगा तो ये सीधा जाकर एनओ के साथ कनेक्ट हो जाएगा। और जब मैं इसको रिलीज कर दूंगा तो ये कॉमन टर्मिनल अपने ओरिजिनल पोजीशन पे पहुंच जाएगा। अब चलिए इसी सिमुलेशन को मैं दूसरे तरीके से परफॉर्म करके बताता हूँ। सपोज आपके पास ये फाइव वोल्ट या ट्वेल्व वोल्ट अलग से नहीं है, तो तो आप क्या करोगे, उसके लिए जस्ट सिंपल सा फंडा है कि आपको लेना है बैटरी, उसके बाद आपको चाहिए seven eight zero five. तो बैटरी का कनेक्शन पहले मैं सेवन जीरो फाइव का कनेक्शन कर देता हूँ, ground then ground then battery. आपको ये ध्यान रखना है कि आप फाइव वोल्ट का सोर्स इंटरनल दो या एक्सटर्नल, बट ग्राउंड हमेशा कॉमन ही होनी चाहिए। अब मैंने मैंने इस ट्रांजिस्टर को फाइव वोल्ट यहाँ से दे दी, बट इस रिले को मुझे ट्वेल्व वोल्ट देनी है because ये ट्वेल्व वोल्ट की रिले है। तो मैं क्या करूँगा, इस ट्वेल्व वोल्ट को यहाँ से लाकर इसको कनेक्शन कर दूंगा। इसको अगर आपको थोड़ा कंप्रेस करना है तो आप इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। अब मैं इसको प्ले करूँगा। सो देखिए हो क्या रहा है कि यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट है, वो ट्वेल्व वोल्ट मैंने रिले को दे दी और ट्वेल्व वोल्ट के बाद मैंने seven eight zero five I C use की है। सो ये seven eight zero five I C twelve volt को फाइव वोल्ट में चेंज कर देती है और ये फाइव वोल्ट मैं ट्रांजिस्टर को दे रहा हूँ। Again on off on off. So friends, आपने यहाँ पे देखा कि हम रिले को कैसे ईजिली ऑपरेट कर सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जब रियल टाइम पे आप रिले का कनेक्शन करो उस टाइम पे आपको बहुत ही सावधानी रखनी पड़ेगी क्योंकि आप टू थर्टी वोल्ट ए सी पे काम करोगे। सो it's आपने अभी देखा कि हमने इस सिमुलेशन में रिले का कनेक्शन किया है। आप अपने सिस्टम पे इस सिमुलेशन को परफॉर्म कर सकते हो और अगर आपको रियल में इस रिले का कनेक्शन करना है तो उसका वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा, क्योंकि जब आप रियल टाइम पे रिले का कनेक्शन करते हो तो वो बहुत ही डेंजर होता है, क्योंकि आप डायरेक्ट टू थर्टी वोल्ट पे काम करते हो।
हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपने कमेंट्स ज़रूर सेंड करें। एंड ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। एंड साथ ही साथ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Talent Craftz को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब का रेड बटन पे क्लिक कर दें एंड साथ ही साथ बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। इससे होगा क्या कि हमारे चैनल Talent Craftz पे अपलोड होने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं न्यू वीडियोस में and thanks for watching my video.